VE850 जो अपना सबसे ज़्यादा बिकने वाला मॉडल बन चुका है अब। अब इसकी बिक्री बहुत बढ़ रही है और जो भी कस्टमर्स हैं ये ख़रीद रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि भाई हमें एक UNBOXING का वीडियो दे दो, इसके लिए हमने ये वीडियो बनाया है। आप देखिए जब भी आपको प्रोडक्ट आएगा आपके इसके साथ कुछ प्रोडक्ट्स और मिल जाते हैं, मतलब क्योंकि जब ये मशीन जाता है तो ये कस्टमर को पेंट भी करना होता है, पुट्टी भी करना होता है और एक कंज्यूमेबल आइटम होता है टिप सील, जो आ, मशीन चलाते हैं उनको पता है कि ये ज़रूरत पड़ता है, गन स्विवल का ज़रूरत पड़ता है, तो ये सेटअप हम साथ में दे ही देते हैं ताकि जब कस्टमर ये मशीन ख़रीदें तो उसको पेंट भी करना है, पुट्टी भी करना है, तो ये पेंट और पुट्टी दोनों करने के लिए उसको जो ज़रूरत पड़ता है उतना पूरा सामान हम साथ में दे रहे हैं, ताकि वो अपने आप जब भी ये मशीन खोलेगा उसको पता चल जाएगा कि ये सामान आया हुआ है, जिससे वो पेंट कर पाएगा, पुट्टी कर पाएगा। अब ध्यान रखिएगा सब, जैसे ये छोटा होज़ है, ये बड़ा होज़ है, जब मशीन आ, हम फिट करेंगे तो मशीन के पास जो लगेगा, ठीक है, मशीन के पास जो लगेगा वो पहले बड़ा होज़ लगेगा, वो बड़ा होज़ फिटिंग होगा। आप देखिए पहले ऐसे कटिंग करके, ताकि आपको भी पता चलेगा कि भाई गन के पास छोटा होज़ आता है, मशीन के पास, क्योंकि मटेरियल मोटा है, पुट्टी जो है वो मोटा मटेरियल है, इसलिए इसमें दो किस्म का होज़ लगता है मशीन में। पहले जो मोटा माल निकालने के लिए पुट्टी के लिए बड़ा मोटा होज़, और वो फिटिंग होने के बाद, यस, वो जब फिटिंग हो जाए, आपको स्पैनर का इस्तेमाल से फिट करना है, वो जब फिटिंग हो जाए उसके बाद आपको छोटा होज़ भी लगाना होता है। ये पूरा सेटअप को आप ध्यान से देखेंगे ना, तो जब भी, भी आप ये मशीन खरीदेंगे, आपके यहाँ ये मशीन पहुँचेगा तो आपको पता चलेगा ये प्रिंसिपली कैसे फिट करना होता है। एक स्पैनर जो है आपको हमेशा लगेगा, और टूल किट में आ, अगर ये टूल किट आप साथ में रखेंगे तो आपको साइड पे कभी दिक्कत नहीं होगा काम करने के लिए। ये गन स्विवेल को कैसे फिट करते हैं आप देख लीजिए शांति से कि दोनों तरफ स्पैनर लगेगा, आपने सिर्फ एक तरफ लगा दिया तो फिट नहीं होगा, वहाँ से लीकेज करेगा, ये समझ लीजिए। ये टाइट हो गया है, अब हम जो है गन में लगाएंगे, गन के तरफ हम जाएंगे तो गन स्विवेल जो लगाते हैं उसका फ़ायदा ये होता है कि जब गन स्विवेल आप लगाते हैं ना तो उससे आपका गन का मूवमेंट बरकरार रहेगा, मतलब होज के साथ पूरा मूवमेंट नहीं करना होगा। ये गन स्विवेल आप देख लीजिए, ये फिटिंग होता है ऐसे, गन स्विवेल कर फिट कर दिया ताकि गन का मूवमेंट बरकरार रहेगा, उसके लिए आपको पूरा पाइप मूवमेंट करने की ज़रूरत नहीं होगी। स्पैनर से टाइट करना ना भूलें, ये मशीन्स अपने बहुत प्रेशर बनाते हैं। आप देखिए बहुत आराम आराम से घूमता है, क्यों? क्योंकि हमने गन स्विवेल लगा दिया है। अब याद रखें कि छोटे होज और बड़े होज को फिट करने के लिए ये कनेक्टर लगता है, इसको three eight by one four hex connector बोलते हैं। ये कनेक्टर आपने लगा दिया, उससे क्या हो जाता है कि आपका मोटा होज और पतला होज, जी हाँ, एक तरफ जो है, जब ये किसी, किसी भी स्पैनर को, किसी भी नट को टाइट करने के लिए अच्छे से स्पैनर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो होजेस हैं ये अपने मशीन का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। तो आप सोचोगे मैं हाथ से फिट कर लूँगा और उससे लीकेज नहीं होगा, पॉसिबल ही नहीं है। इसके लिए आपको डबल स्पैनर, सिंगल स्पैनर भी नहीं चलेगा, हमेशा डबल स्पैनर लगेगा। डबल स्पैनर से आप टाइट करोगे तभी वो अच्छे से टाइट होगा और तभी वो लीकेज नहीं करेगा। अगर डबल स्पैनर यूज़ नहीं करोगे तो वो लीकेज कर सकता है, इसलिए ऐसी गलती मत करना। सारे फिटिंग्स को चेक करने के बाद आपको ये ध्यान रखना है कि टिप सील कैसे फिट करते हैं। ये छोटा सा टिप सील जो है वो अगर नहीं होगा तो आपका गन में से लीकेज चालू हो जाएगा। इसके लिए टिप सील को देखिए बहुत अच्छे से, उसका कर्व वाला पोर्शन देखना है कि कर्व के साथ मैच करे तभी टिप अंदर जा पाएगा, वरना नहीं जा पाएगा, है ना। अब वो होने के बाद आपको गन तुरंत लगा दे, वरना वो टिप सील गिर जाएगा, वापस परेशानी। इसलिए टिप सील भी ना खो जाए, ये फिटिंग कर दीजिए। उसको भी अगर ज़रूरत पड़ता है हल्का सा आपको, अगर आपको फीलिंग आ रहा है तो हल्का सा आप स्पैनर का यूज़ करके टाइट कर सकते हैं। आपको डिग्री किस हिसाब से रखना है, पैटर्न किस हिसाब से रखना है, उस वक्त टिप का डायरेक्शन उस हिसाब से रख दीजिए। ये सारा चीज़ होने के बाद पेंट जब कर रहे हैं तो हमें ये सक्शन होज लगाना है। याद रखिए ये सिर्फ पेंट करते वक्त लगाना है, पुट्टी करते वक्त हम ये सक्शन होज नहीं लगाएंगे। ये पेंट करते वक्त इसलिए लगाना है ताकि वो 20 लीटर के ड्रम से डायरेक्ट पेंट खींच लेगा। सेम चीज़ हम पुट्टी के वक्त नहीं करेंगे, क्योंकि ये नीचे जो एल्बो है वो एल्बो जो है वहाँ पे पुट्टी सेटल हो सकता है और परेशान कर सकता है। इसके लिए ऐसे ही अपडेट रहिए। ऑयल डालना ना भूलें। जी हाँ, ऑयल डालना ना भूलें कि किसी भी मशीन में, इसके अलावा कोई भी मशीन होगा, पिस्टन के ऊपर ऐसा ऑयल डालना, ये रिटर्न होज है। रिटर्न होज का फंक्शन और ये पोजीशन है उसका। ये पोजीशन में वो रिटर्न करेगा और जब स्प्रे करना हो तो उसको 90 डिग्री घुमा दिया, वो स्प्रे पोजीशन में आ गया। ये पोजीशंस को आप ध्यान रखेंगे, आपको काम करने में परेशानी नहीं होगी। मशीन्स को हमेशा ध्यान रखें कि जब आपको जो एक्सटेंशन रॉड दिया गया है, जो हाइट पे काम करना है, अगर वो आप काम करना चाहते हो, टिप गार्ड को निकालिए आराम से, उसको निकालने के बाद वहाँ एक्सटेंशन रॉड फिट कर दीजिए। एक्सटेंशन रॉड फिट करने के बाद एक्सटेंशन रॉड आप फिट कर दोगे, उसके आगे आ, ये स्पैनर से हल्का सा टाइट कर दीजिए। एक्सटेंशन रॉड फिट करने के बाद आगे आप वही टिप गार्ड जो पहले हमने गन में डायरेक्ट लगाया था, वही टिप गार्ड आप डायरेक्ट लगा लीजिए। ये जैसे ही आपका फिटिंग हो गया, आप नीचे खड़े खड़े सीलिंग का काम कर सकते हो, कोई कोना भी करना है तो इसे आप बहुत आराम से कर सकते हो। ऐसे ही अपडेट रहिए, आप विजन के प्रोडक्ट्स को आप लेंगे तो ऐसे अपडेट मिलेगा।
स्विच ऑन किया हमने, रिटर्न पोजीशन में हमेशा चालू करेंगे, ठीक है। रिटर्न में आ गया पानी, हमने देख लिया। अब हम उसको स्प्रे मोड, ये डायरेक्शन चेंज करेंगे, प्रेशर हल्का सा बढ़ा के हम डायरेक्शन चेंज करेंगे, ठीक है। ये डायरेक्शन चेंज किया, प्रेशर मोड स्प्रे मोड में आ गया और स्प्रे मोड में आते ही अब ये प्रेशर में आ गया है। आपको जब स्प्रे करेंगे तो प्रेशर आ जाएगा, है ना। तो अपने आप को अपडेट रखने के लिए विजन के चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, तो ऐसे अपडेट मिलते रहेंगे। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.